अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते? बस ये सरल साधना कीजिए आप सभी, अगर आप कोई दूसरा योग नहीं कर सकते, तो आप इतना तो करी सकते हैं, ना? आप देखेंगे, कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगे, क्योंकि वास्तव में संघर शिर्स बात का है, कि आपके भीतर दो हयाम हैं, अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते हैं, नहीं, इसलिए जवाबों के लिए कहीं और मत देखिए, कहीं भी दूसरी जगा, बात बस इतनी सी है, कि आपका अपना शरीर और मानसिक धाचा, आपके बात नहीं मान रहे हैं, तो आपने बहुत सी बाते कहीं, मैंने कोशिश की और ये पूरी कैलिफोनिया में जो बड़े-बड़े शब्द घूम रहे हैं, खासतोर पर उसे सरेंडर करने के बारे में, इसे जाने देने के बारे में, ऐसी किसी चीज़ ने एक भी विक्ति के लिए काम नहीं किया है, इसने किया है, मैं आपसे पूछता हूँ, आपको चुनता है, उसे जाने देने की कोशिश कीजिए क्या ये चली जाती है? यहां तक की फ्लू भी, कमबक्त फ्लू तक नहीं जाता है आया ना साधरन सी सर्दी भी नहीं जाती है आप कहते हैं, जाओ क्या ये चली जाती है? इसलिए हमें समर्पन के इन सजावटी चक्रों में नहीं पढ़ना चीए ये सब इधर उधर की बाते हैं कोई नहीं जानता कि समर्पन क्या है क्योंकि जब ऐसा होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा क्या ऐसा हुआ है आप ऐसा नहीं कर सकते, मैंने समर्पन कर दिया ये कैसे सम्बर रहे हैं? तो उन चीज़ों को छोड़कर खास तोर पर जैसे मैंने कहा है आपने यूजर मैनुविल को नहीं पढ़ा है कि ये कैसे काम करता है? हमें इस पर ध्यान देना होगा ये सिस्टम इस तरह से बना है कि अगर आप अपना हाथ ऐसे रखें तो ये एक तरीके से काम करेगा अगर आप ऐसे करें तो ये दूसरी तरीके से काम करेगा ये एक अग्भुत प्रक्रिया है अगर ये कोई सरल चीज होती तो हम इसे छेनी हतोड़ी से कूट पीट कर सही आकार में ले आते ठीक है? ये बहुत साधा परिश्कृत है ये मशीन असाधारन रूप से जटिल है ये जिस चीज के लिए बनी है उसे उस तरह इस्तेमाल करने के लिए व्यक्ति को एक निश्चित तरह का ध्यान देने की जरूरत है वरना ये खुद को अस्तव्यस्त कर लेगी अब कई कारक हो सकते हैं जनेटिक कारक हो सकते हैं सामाजिक कारक हो सकते हैं कुछ पालन पोशन के मुद्दे हो सकते हैं तमाम तरह की चीज़े हैं पर अपनी समस्याओं के लिए इन में से किसी भी चीज को कारण मन ठहराए जरूरी बात बस ये है आप अपने मन को वैसे नहीं रख पा रहे हैं जिस तरह से आप उसे चाहते हैं आपकी बस यही समस्या है, है न? जिस पल आप कारण देते हैं कि मैं ऐसा इस लिए हूँ क्योंकि मेरे पिता ऐसे थे अब वो बीच चुके हैं पर आप इसे रूपांतरिद कर सकते हैं आपको ये समझना चाहिए अब भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको चिंता का विकार है फिर भी अगर आप एक गाजर का टुकड़ा भीतर डालते हैं तो यहाँ एक ऐसी बुद्धिमत्ता है जो एक गाजर को एक मनश्य में रूपांतरिद कर सकती है इसका मतलब हर रोज आपके भीतर एक नए शरीर का निर्मान हो रहा है अगर आप इसकी थोड़ी सी भी जिम्मेदारी ले ले लें तो आप पूरी तरह से एक नई शारीरिक और मानसिक प्रक्रिया का निर्मान कर सकते हैं हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ पिछले साल हम लोग तिबत में ट्रेकिंग कर रहे थे मैं एक टेंट में था मैं कुछ काम कर रहा था और दूसरा एक व्यक्ति एक सेब काट रहा था आपको इन दुनों मिलने वाले चीनी मिट्टी के चाकों का पता है तो पास में दूसरी महिला उस व्यक्ति से कहती है यह बहुत तेज चाको है ध्यान रखना यह मुझे थोड़ा परेशान करता है मैं ऐसे देखता हूँ क्योंकि यह एक बड़ा अद्मी है अगर वो कोई बच्चा होता तो अलग बात थी तब हमें देखना होता कि वो चाको कैसे इस्तिमाल कर रहा है वो एक पूरा बड़ा अद्मी है और चाको को तेज धार ही होना चाहिए अगर उसकी धार तेज ना हो तो आप उसे चाको क्यों कहेंगे तो मैंने उसे अन देखा किया और काम करता है आगले दो मिनटों में वो फिर कहती है यह बहुत तेज चाको है ध्यान रखना मैंने का आप बस करो वो एक बड़ा अदमी है उसे अकेला छोड़ दो उसे पता है चाको को कैसे इस्तिमाल करना है वो एक छोटा से चाको नहीं समाल सकता यह कोई बहुत भारी मशीनरी या अंतरिक्षियान या ऐसा कुछ नहीं है कि उसे पता नहीं कि इसे कैसे चलाना है ये एक चाकू है वो क्या थी नहीं सद्गुरू ये बहुत ही तेज चाकू है और मैं जो कर रहा था वो करता रहा है अगले दो मिंटों में वो उससे फुस फुसाती है बहुत ध्यान रखना ही बहुत तेज है और अगले दो मिन्टों में वो अपनी उंगली काट लेता है उसके बाद मैंने आख मान लेटी यही सब हो रहा है जीवन के साथ यही सब हो रहा है आपके पास एक बुद्धी है जिसके लिए आपके पास कोई परियाप्त स्थिर आधार नहीं है या दूसरे शब्दों में आपके पास एक तेज चाकू है माफ किजिएगा बहुत ही तेज चाकू आपके हाथ में एक बहुत ही तेज चाकू है पर आपका हाथ स्थिर नहीं है ज़रा देखिए यह आपका ही मन है जो सारी पीड़ा पैदा कर रहा है न हाँ या नी तो आपके पास है बहुत तेज चाकू है ये जितना धारदार होगा उतने ही आप खुद को काट लेंगे तो हमें चाको को कुंद नहीं करना है हमारे पास बस एक स्तिरहाथ होना चाहिए है न इसके बारे में कुछ नहीं किया गया है लोग इन तमाम शांतिकर दवाओं और बकवास के साथ जो आप लेते हैं उससे चाको को कुंद करने की कोशिश कर रहे है चाको को कुंद करना हल नहीं है क्योंकि अगर आप अपने होनी की संभावना को ही कम कर देते हैं तो सब ठीक होगा अगर हम आपका आदा दिमाग खटा दें तो आप काफी शांत रहेंगे क्योंकि चिंता पैदा करने के लिए थोड़ा दिमाग लगता है अगर हम सच मुझ में आपका आदा दिमाग खटा दें और अगर ऐसा होना है, तो आपको एक स्थिर आधार बनाना होगा चाकू को हटाने की जरूरत नहीं है, चाकू को कुंद करने की जरूरत नहीं है, बस हाथ को स्थिर रखने की जरूरत है कोई प्रक्रिया नहीं करनी है इनर इंजिनिरिंग का योग का बस यही अर्थ है जब मैं योग कहता हूँ कैलिफॉर्णिया में रहने की वज़े से उन सभी असंभव मुद्राओं की कल्प नामत कीज़े योग का अर्थ मुद्राएं नहीं है योग का अर्थ है मिलन ठीक है? योग का शाब्दिकर्द है मिलन ये मिलन का पहला रूप है आपका दाया और बाया येसे योग में पिंगला और इडा कहा जाता है ये आपके भीतर पौरोश और उस्त्रेन है इन्हें बस एक साथ कर दें आप बस ये सरल साधना कीजे अगर आप दूसरा को योग नहीं कर सकते तो इतना तो करी सकते हैं न? आप ऐसा कीजे जो आपकी जीवन से संबंदित हो ये चड़ता हुआ सूरज हो सकता है सूरज उपर आ रहा है सूरज के उपर आए बिना इस गरापर आपका स्त्वित्व ही नहीं होता है और कुछ इस तरह इसे देखिए जो भोजन आप खाते हैं, सूरज, जिस धर्ती पर आप चलते हैं, जिस हवा में सांस लेते हैं, जो पानी पीते हैं, जो लोग आपके आसपास रहते हैं, इनमें से कुछ भी चुन लीजे बस ये कीजे आपके दाएं और बाएं को पूरी तरह एक साथ कर दीजे इस तरह नहीं, इस तरह नहीं, बिल्कुल सीधे, ठीक है? बस किसी ऐसी चीज की ओर देखिए, जो आपके लिए सच में माइने रखती है शायद सूरज, शायद आकाश, शायद बादल, शायद एक पेड़ या कोई व्यक्ती, शायद एक बच्चा, एक जानवर, कोई माइने ने रखता कि क्या बस उसकी ओर देखिए, लगातार 10-12 मिन्टों तक दोनों हाथों को जोड़े रखिए आप दिखेंगे कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि वास्ताव में संघर्ष ये है कि आपके भीतर दो आयाम है मैं इसके विस्तृत विवरन में नहीं जाना चाहता क्योंकि योग शरीर विज्ञान इसके बारे में विस्तार से बताता है लेकिन सरल शब्दों में कहें तो आधुनिक चिकित सा विज्ञान आपको बता रहा है कि एक दाया दिमाग है और एक बाया दिमाग है ठीक है बस इन दोनों चीजों को एक साथ रख दीजे ऐसे किसी भी चीज की ओर परम प्रेम और प्रशंसार से देखिए जो आपके लिए माहिने रखती है वो आपके पत्नी हो सकती है आपके पती हो सकते हैं आपकी संतान हो सकत इन दोनों चीजों को एक साथ रखते हुए, उनकी और परहम मंधुरता से देखिए, ये पहचानते हुए कि वे आपके लिए कितने जरूरी हैं, कई चीजें बदल जाएंगे, ये योग का पहला रूप है, अगर मैं ये करता हूँ तो ये मुश्किल हो जाता है, और नमस्का करने के कई तरीके हैं, इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह, ये सबसे सरल चीज है, यहीं से शुरू कीज़े, ठीक है?